Hello friends, good morning, how are you? I hope you are doing well. आप बहुत अच्छा कर रहे होगे, रिवाइज भी कर रहे होगे, पढ़ भी रहे होगे। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों ने कल पढ़ा था, हमने आपको पढ़ाया था जनरल science के विषय में, inorganicchemistry चल रही थी, हमने आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड क्लियर किया था। बैकग्राउंड में हमने आपको काफ़ी सारी डिफिनीशंस, कॉन्सेप्ट को समझाया था। डिफिनीशंस में हमने आपको मेटल्स के बारे में बताया था, एलिमेंट्स के बारे में बताया था, धातु अधातु में अंतर बताया था, वगैरह वगैरह चीज़ें हमने आपको बताया था कि बगैर इसको समझे हम आगे नहीं चल सकते। तो जैसा कि आप बोर्ड पे लिखा हुआ देख रहे होंगे, उसी धातु में से अब हम एक एक धातुओं को लेकर के, उसके यौगिकों को लेकर के जहाँ सा जहाँ से मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं वो हम आपको बताए बताएंगे। फ्रेंड्स, सबसे महत्वपूर्ण बात कि जो inorganicchemistry में जनरल science में क्वेश्चंस पुटअप होते हैं यूपीएससी या यूपीपीसीएस या आदि कॉम्पिटिटिव exams में, सबसे ज़्यादा यहीं से क्वेश्चंस पुटअप होते हैं। किसी भी मेटल्स का यूज क्या होता है, ज्योग्राफी में भी आप खनिज पढ़ते होंगे, खनिज में सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस यहाँ से पुटअप होते हैं, चाहे प्रीलिम्स हो चाहे मेंस हो, कोई भी मेंस में तो नहीं, लेकिन प्रीलिम्स में कोई धातु, कोई एलिमेंट्स, कोई गैस कहाँ सबसे ज़्यादा मानवीय जीवन में यूज की जाती है उसको आपको बताना होता है। तो यह धातु के संदर्भ में कहाँ सबसे ज़्यादा यूज की जाती है वो है। थोड़ा सा हमने इसके कॉन्सेप्ट को और डिस्क्राइब किया है, क्योंकि अगर आप जानते रहेंगे तथ्यों को तो आपके लिए बहुत बेटर होगा। इसमें भी कॉन्सेप्ट है इसके, सोडियम जानेंगे तो सोडियम के थोड़ा सा गुण जानते हैं। कोई भी एलिमेंट्स आप पढ़ेंगे, मेटल्स पढ़ेंगे तो उसका थोड़ा सा अगर आप गुण पढ़ लेंगे तो आपके लिए बहुत फायदेमंद हो जाता है। अगर आपका यूज थोड़ा सा डिफेक्ट हो जाता है, मतलब यूज भूल जाता है और आपको गुण याद रहता है तो आप कमोबेश सही कर ले जाओगे। इसके बाद जैसा कि कल हमने बताया था, धातु क्या है, अधातु क्या है और तत्व क्या होते हैं, दोनों में अंतर क्या होता है, कितने प्रकार का होता है धातु। तो इस हिसाब से हम लोग एक एक डिफिनीशंस वाइज चलेंगे। डिफिनीशन जैसे आज हमने लिया है अयस्क, धातुकर्म, ये सब। तो आइए फ्रेंड्स, हम लोग बिना किसी देरी के अपने टॉपिक पे चलते हैं। सोडियम, हमने एक बहुत इंपॉर्टेंट धातु लिया है सोडियम। सोडियम क्या होता है फ्रेंड्स? आप लोग कक्षा नौ में ही परमाणु क्रमांक, परमाणु भार, ये सब वगैरह वगैरह पढ़ चुके होंगे। उम्मीद करता हूँ, I hope कि आप ये सब चीज़ें जानते होंगे, और नहीं जानते होंगे तो मैं इसको कभी किसी लेसन्स में पढ़ा दूंगा।
फ्रेंड्स, सोडियम का परमाणु क्रमांक 11 होता है। ये आपसे कभी भी कंपटीशंस में नहीं पूछा जाएगा, बेफिक्र रहिए। कभी भी यूपीएससी, यूपीपीसीएस, पेट इसके कंपटीशंस में नहीं पूछा जाएगा कि परमाणु क्रमांक और परमाणु भार कितना होता है, इसलिए बेफिक्र रहिए। मैंने लिखा इसलिए है कि ताकि आपका पूरा दिमाग जितना आपने बैक में पढ़ रखा है वो पूरा याद हो जाए। तो 11 परमाणु क्रमांक जो नीचे लिखा रहता है, सोडियम इसका प्रतीक होता है, ये आपके लिए जानना जरूरी होता है, यानी बाईस दशमलव नौ आठ। तो परमाणु भार जो होता है परमाणु क्रमांक का दो गुना होता है। तो ये इसका सिग्निफिकेंस हो गया, अर्थात साइन हो गया, एन अर्थात सोडियम। इसका यूज कहाँ करते हैं? सबसे पहली चीज़ कि सबसे ज़्यादा जो टेक्नोलॉजी में आप पढ़ते हैं नाभिकीय भट्टी, न्यूक्लियर एनर्जी जब आप पढ़ते होंगे न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी, तो वहाँ नाभिकीय भट्टी में यह शीतलक के रूप में काम आता है। जो नाभिकीय भट्टी होती है वो गर्म हो जाती है और नाभिकीय भट्टी के गर्म होने के बाद उसको ठंडा रखने के लिए द्रवित सोडियम, जो सोडियम होता है उसको द्रव अवस्था में इसका यूज करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंस है, बहुत बहुत इंपॉर्टेंस है। हर बार हर बार किसी न किसी कंपटीशन में आता है कि नाभिकीय भट्टियों में प्रयोग में आने वाली है द्रवित किस किस धातु का उपयोग करते हैं, कौन सी ऐसी धातु होती है जो नाभिकीय भट्टियों में शीतलक के रूप में प्रयोग की जाती है। ये क्वेश्चन आप अनसॉल्व पेपर उठा के देख लीजिएगा, बहुत बार आपसे मिलेगा। तो उसका सीधा सा आंसर है द्रवित सोडियम। दूसरा है सोडियम लैंपों के रूप में, सीधा यूपीपीसीएस 2000 में पूछा है, सोडियम लैंप के रूप में किसका यूज करते हैं? सोडियम का। अपस्फोटन रोधी यौगिक के निर्माण में, जहां विस्फोटक होता है, जहां अपस्फोट होता है, उसको रोकने के लिए अपस्फोटन रोधी यौगिक के निर्माण में इसका प्रयोग किया जाता है। दूसरा, जो हमारा शरीर है, शरीर के अंदर भी सोडियम की उपस्थिति आवश्यक होता है और होती भी है। कैसे? जो शरीर की मेटाबॉलिज्म मैकेनिज्म होता है, उपापचयी क्रिया होती है, जूलॉजी में आप लोग उपापचयी क्रिया पढ़ते होंगे, भोजन ग्रहण करने से लेकर के पचने तक, उत्सर्जन तक, ये सब मेटाबॉलिक के अंतर्गत आता है। हम लोग जूलॉजी में इसको पढ़ेंगे बहुत विस्तार पूर्वक। तो शरीर की उपापचयी क्रियाओं के लिए सोडियम क्लोराइड का उपयोग करते हैं। सोडियम क्लोराइड जो है उसका प्रतीक है NaCl, इसमें क्लोरीन गैस होती है। तो ये शरीर की उपापचयी क्रियाओं के लिए बहुत उपयोग होता है। तीसरा, कोशिका झिल्ली में रक्त प्रवाह को और कोशिका में शर्करा व अमीनो अम्लों के प्रवाह को नियंत्रित करता है। सोडियम क्लोराइड जो होता है वह रक्त प्रवाह को कोशिका झिल्ली में नियंत्रित करता है, कोशिका में शर्करा, एमिनो एसिड यानी ब्लड, इन सबको कंट्रोल में करता है, यानी बढ़ने नहीं पाता, और जब बढ़ने नहीं पाता, कंट्रोल में रहता है तो बीमारी नहीं होती।
यह मस्तिष्क में यानी तंत्र नर्वस सिस्टम में तंत्रिकाओं द्वारा संकेतों के संप्रेषण के लिए भी उत्तरदायी है। जो हमारे तंत्रिका तंत्र मस्तिष्क को कोई संदेश भेजती हैं उसमें सोडियम क्लोराइड ही होता है। चौथा, रक्त दाब भी नियंत्रित करता है, ब्लड प्रेशर को भी कंट्रोल करता है। तो सबसे ज़्यादा अर्थात जो यह है, यहाँ से लेकर के आप यहाँ तक को एकदम बहुत ही सावधानी पूर्वक रट डालिएगा। इसमें कुछ समझने लायक नहीं है, आपको जितना हो सके उतना इसको बार बार रिवाइज कीजिए, बार बार, ताकि इससे ज़्यादा सोडियम का उपयोग अगर आप जानते हो तो लिख लीजिएगा, लेकिन इतना मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप देख रहे होंगे कि यूपीपीसीएस में पूछा है, हर जगह यही पूछता है। तो ये सोडियम का यूज हो गया, कहाँ कहाँ पर सोडियम का यूज होता है, यही आपसे science में पूछा जाएगा प्रीलिम्स में। दूसरा, मैंने जैसा बताया था कि सोडियम कुछ गुण जान लेते हैं, भौतिक गुण या रासायनिक गुण कैसे क्या होते हैं। गुण में सबसे पहली चीज कि सोडियम जो होता है बहुत मुलायम होता है, बहुत ही मुलायम। इतना मुलायम होता है कि अगर आप इसको चक्कू से काटना चाहें तो यह चक्कू से भी कट जाएगा, अत्यंत मुलायम होता है। यही नहीं, अत्यंत मुलायम होने के साथ साथ यह अत्यंत ही अभिक्रियाशील भी होता है। ये इतना अभिक्रियाशील होता है कि इसको क्या कहते हैं, खुले वायु में नहीं छोड़ते। और खुले वायु में क्यों नहीं छोड़ते, उसका कॉन्सेप्ट ये है, जैसे अगर वायु में नमी है तो इसका संक्षारण होता रहता है, मतलब ये खटता रहता है, बिखरता रहता है, संक्षारण होता रहता है, जिससे इस पर सोडियम ऑक्साइड की परत जम जाती है। क्यों जम जाती है? क्योंकि सोडियम और वायु से अभिक्रिया कर लेता है, जैसा कि मैंने बताया बहुत ही अभिक्रियाशील होता है। तो जब सोडियम ऑक्साइड की परत जम जाएगी तो तुरंत यह जलवाष्प से क्रिया करता है। जलवाष्प मतलब वायु में आप जानते हैं कि एच टू ओ विद्यमान रहता है, अगर नमी है तो कुछ न कुछ मात्रा जलवाष्प की रहती है। एच टू ओ से जब क्रिया करता है तो सोडियम हाइड्रोक्साइड बन जाता है, इसका प्रतीक एन ए ओ एच होता है। और जब सोडियम हाइड्रोक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड जो कि वायु में मौजूद होती है सी ओ टू, तो सी ओ टू से क्रिया करके सोडियम कार्बोनेट बना लेता है, N A two C O three बना लेता है। तो जब ये आप खुले वायु में रख दोगे, सोडियम से बन गया सोडियम कार्बोनेट, इसीलिए इसको खुले में नहीं रखा जाता, मिट्टी के तेल में रखता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, आपके मेंस का टॉपिक है। पहली चीज कि सोडियम को हम खुले में न रख करके क्यों सो मिट्टी के तेल में रखते हैं, this is a big concept, यह आपका कॉन्सेप्ट है। तो ये समझ में आ गया होगा आपको। चौथा, तीसरा है, सोडियम जो है फ्रेंड्स क्लोरीन गैस से अपक्रिया करता है और क्लोरीन गैस से अपक्रिया करके साधारण नमक बना लेता है जो हम भोजन में प्रयोग करते हैं, एन ए सी एल। तो ये आप देख रहे होंगे जैसा कि मैंने बताया कि यह अत्यंत अभिक्रियाशील भी होता है और यह सफ़ेद होता है। दूसरा, यह यहाँ पर मैं नहीं लिखा हूँ, यह क्षारीय धातु है। सोडियम जो होता है यह क्षारीय धातु होता है, क्षारीय धातु है। इसको आप लोग लिख लीजिएगा। अम्ल और क्षार जब हम लोग पढ़ेंगे, कैसे अम्ल क्षार की परिभाषा डिफाइन की जाती है वो आप लोगों को पता होगा, और नहीं पता होगा तो जान लीजिए, पीएच मान से निर्धारित होता है। पीएच मान अगर एक सीमा से ज़्यादा है तो अम्ल, पीएच मान एक सीमा से कम है तो क्षार। तो ये क्षारीय धातु होता है। हम लोग अम्ल और क्षार वाले चैप्टर्स में देखेंगे इसे। तो फ्रेंड्स, यह सोडियम का कुछ कॉन्सेप्ट है जो आपको बहुत यूज करेगा। अब हम आते हैं एक अलग कॉन्सेप्ट पे। कल हमने आपको धातु पढ़ाया था, धातु क्या होता है, अधातु क्या होता है। फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग जानते होंगे, मैं थोड़ा सा रिवाइज कर दे रहा हूँ। धातु को मैंने बताया था कि धातु में क्या होता है, बैंक होता है, जो इलेक्ट्रॉन को त्याग करके धनायन बनाने की प्रवृत्ति रखता है। और अधातु में मैंने आपको बताया था यह कस्टमर होता है, जो इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करके ऋणायन बनाने की प्रवृत्ति रखता है। धातुओं में एक विशेष चमक होती है, धातु पारदर्शी नहीं होता है। अधातु पारदर्शी, अपारदर्शी, पारभासी तीनों हो सकते हैं। धातु हमेशा ठोस अवस्था में होती है, लेकिन अधातु ठोस, द्रव, गैस तीनों अवस्थाओं में हो सकती हैं। तो यह मैंने कुछ को बताया था। इसके बाद उसी में अब आगे का कॉन्सेप्ट है अयस्क। अयस्क क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है अयस्क। ज्योग्राफी में लगभग चार चैप्टर इसी अयस्क पे ही होते हैं। आप लोग ज्योग्राफी में पढ़ रहे होंगे, अयस्क कम से कम पंद्रह दिन का लेक्चर होता है अयस्क पे, वर्ल्ड ज्योग्राफी और इंडियन ज्योग्राफी पे। तो अयस्क से ही ज्योग्राफी में क्वेश्चंस बनते हैं और कहीं बाहर से नहीं बनते। अयस्क कहते किसे हैं, आइए देखते हैं। ऐसे खनिज जिनसे शुद्ध धातु का निष्कर्षण आर्थिक रूप से किया जाता है। बस एक लाइन की डेफिनेशन से। आर्थिक रूप से अगर किसी खनिज का, ठीक है, आर्थिक रूप से किसी खनिज का, खनिज क्या होता है जो प्रकृति में स्वतंत्र रूप में पाया जाता है, उनसे अगर शुद्ध धातु हम निकालें, जैसे आयरन। अब आयरन शुद्ध अवस्था में नहीं पाया जाता। आयरन क्या है, लोहा। अब लोहा को शुद्ध अवस्था में लाने के लिए क्या करते हैं, फेरन खनिज। तो यह जो है उसका निष्कर्षण किया जाता है, उसमें कई सारे प्रोसेस होते हैं शुद्ध, अभी मेट्रोलॉजी में हम लोग उसको देखेंगे, तो वो आर्थिक रूप से किया जाता है। अब लोहा जिस खनिज के रूप में पाया जाता है उससे लोहा की प्राप्ति अगर की जाती है तो लोहा सब जानते हैं कि आर्थिक घटनाक्रम की रीढ़ होती है, यानी अर्थव्यवस्था की वह रीढ़ कहलाती है, तो वो अयस्क कहलाता है। अभी हमने सोडियम के विषय में बात किया था, तो सोडियम अयस्क, सोडियम के कितने अयस्क होते हैं? पांच अयस्क होते हैं। फ्रेंड चिंता मत करिएगा, इन पांचों अयस्क को हम लोग अलग-अलग देखेंगे। ये पांच सोडियम के जो अयस्क हैं उनका यूज कहाँ कहाँ पे होता है ये हम देखेंगे। जो सोडियम अयस्क है, जैसे साथ अभी आप केवल नाम लिख लीजिए या याद कर लीजिए। सोडियम का पहला अयस्क होता है साधारण नमक NaCl, फिर soda ash Na2CO3, फिर धावन soda Na2CO3 into ten H two O, Chile saltpetre या चिली नाइटर जिसको बोलते हैं NaNO3, फिर Glauber salt Na2SO4 into ten H two O. ये सोडियम के पांच अयस्क होते हैं। यह भी आपसे यूपीएससी में पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा सोडियम का अयस्क नहीं है, या ऐसे पूछ ले जाए, पूछ लिया जाएगा कि धावन सोडा का प्रयोग किया जाता है, चिली साल्ट पीटर का प्रयोग किया जाता है, ग्लोबर साल्ट क्या होता है, ये सब आपसे पूछा जाएगा। ये सोडियम के अयस्क हो गए। अभी हमने आपको अयस्क बताया, धीरे धीरे काफ़ी सारे डेफिनेशंस हो गए। अब हम आते हैं धातु कर्म, कर्म पे। इसको इंग्लिश में मेटलर्जी बोलते हैं। धातु कर्म क्या होता है? खनिज से अयस्क और अयस्क से शुद्ध धातु प्राप्त करने की जो प्रक्रिया होती है। अभी जब हम लोहा का एग्जाम्पल दे रहे थे, लोहा कैसे प्राप्त किया जाएगा, जाहिर सी बात है फेरन किसी खनिज में होगा और खनिज से लौह अयस्क प्राप्त किया जाएगा। ठीक है, खनिज से क्या प्राप्त किया जाएगा? लौह अयस्क प्राप्त किया जाएगा और अयस्क से शुद्ध धातु प्राप्त किया जाएगा। इसी को प्राप्त करने की जो प्रक्रिया है वही धातु कर्म कहलाती है। और धातु कर्म जो है फ्रेंड्स वो पांच प्रकार की होती है। उसमें सांद्रण होती है, सांद्रण की बहुत सारी विधियां होती हैं। अर्थात कुल मिलाकर के खनिज से शुद्ध धातु प्राप्त करने की जितनी सारी प्रक्रियाएं होती हैं वो धातु कर्म की प्रक्रिया के अंतर्गत आती है। हम लोग एक एक देखेंगे कैसे धातु कर्म से शुद्ध धातु तक हम पहुंचते हैं, उसको एक एक देखेंगे। तो फ्रेंड्स जो आज सोडियम के रूप में हमने आपको विस्तार पूर्वक पढ़ाया, इसको आप लोग रिवाइज करिएगा, जहां कोई पॉइंट ना समझ में आए पूछिएगा। जो सोडियम अयस्क है इसको हम लोग देखेंगे एक एक, साधारण नमक और ये सब, तो इसको आप लोग कल के लिए रिवाइज करके आइएगा। कल हमारा लेक्चर इसी पे होगा, थोड़ा बहुत जहां से मैटर आपको मिले पढ़ लीजिएगा। तो मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट लेक्चर में। और एक हम्बल रिक्वेस्ट फ्रेंड्स, जो लोग चैनल्स पर नए हैं कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन की बटन ज़रूर दबा दें, क्योंकि फ्रेंड्स आपके द्वारा किया गया कोई भी कमेंट्स, लाइक, शेयर, सब्सक्राइब हमारे लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। हम बहुत मोटिवेट होते हैं और बहुत ही अच्छे से वीडियो बनाने का प्रयास करते हैं, बहुत ही अच्छे से समझाने का प्रयास करते हैं। तो आप लोग जितना हमको मोटिवेट करेंगे उतना ही हम आपको प्रॉफिट पहुंचाते हैं। फ्रेंड्स तब तक के लिए मिलते हैं कल के लिए। Thanks a lot of thanks.